हेलो फ्रेंड जैमात अदी फ्रेंड आज देखे न्यू डिजाइन की ये न्यू बॉर्ण बेबी से लेके 6 मन्त के बच्चे के लिए मैं ये बूट बनाना बताऊंगे आपको बहुत ही इजी तरीके से तो इसको मैंने मैं पूरा आपको यहां सोल से बनाना बताऊंगी स्ट जब बच्चे को पनाएंगे तो यह वाला डिजाइन ऐसे आगे को आएगा बहुत ही सुनतर तो सबसे पहले आप इसमें फिफ्टी बन फंदे डालीजिए सिंगल धागे से एक साइड यासे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस फिफ्टी बन फंदे डालीजिए अब देखे फ्रेंड फिफ्टी बन फंदे हमने इसमें डालीए अब दोनों साइड से हम इसको उल्टा उल्टा बनाते हुए जाएंगे तो देखे पहली स्लाइब हम इसकी उल्टी बनाएंगे ऐसे सबी फंदों को उल्टा पहली स्लाइब उल्टी और दूसरी स्लाइब इसकी उल्टी बनेंगे सीधी साइड से भी उल्टा और उल्टी साइड से भी उल्टा तो इस तरीके से बनाते हुए जाएंगे हम और इसकी आठ धरियां ऐसे बना लेंगे उल्टी उल्टी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ धरियां बनाने के बाद फिर मैं आगे दिखाती हूँ आपको अब देखिए फ्रेंड आठ धरियां हमने बना ली एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब देखिए अब हमने तीन फंदे सेंटर में रखने हैं तेइस फंदे हमने इस साइड, तेइस फंदे इस साइड, पहले हमने 24 फंदे रखने हैं और बीच में तीन जो ए तीन फंदे जो सेंटर में रखेंगे इस साइड से भी एक लेंगे एक वाला इन दो का एक कर देंगे, फिर एक फंदा प्लेन बनाएंगे, फिर इस फंदे के साथ इस साइड वाला फंदा फिर हम गटाएंगे, तो देखें कैसे, अब हम सभी फंदों को सीधा बनाएंगे, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौद 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, और एक तेर, अब देखें साइड, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, दस, 20, 21, 22, तेर, अब यह जो पांच फंदे हैं, तो पहले इन दो का एक हम इस साइड करेंगे, फिर सीधा बनाएंगे, फिर इन दो का एक इस साइड करेंगे, फिर इन दो तो दिखें, इस साइड से दो का एक कर देंगे, एक फंदा हमारा घट गया, फिर हमने सीधा बनाएंगे, अब इस साइड से हम ऐसे दो का एक इस साइड को कर देंगे, और बाकी 23 फंदों को फिर हम सीधा बना देंगे, उल्टी स्लाइव, पूरी हम उल्टी बनाएंगे, और फिर अगली सीधी स्लाई पे एक बार फिर दिखाऊंगी मैं आपको कैसे हम यहां पे सिर्फ इन ही तीन फंदों पर हमने फंदे घटाते जाना है तो यह बना लेती हूं और उल्टी स्लाई भी बना लेती हूं अब अगली स्लाई पे देखें 20 फंदे हमने बना लिए 21 वा और फिर दो क्लाई यहर ngh की एक को वा देखें और वाइश फंदय फिर हम सीधे बना लेती लाईगे और फिर अगली बार हम 21 फंदे बनाएंगे ऊंफ 17 मिएच बनाएं विह मोट właściwie दोनों साइट को एक एक फंदा घटाते जाएंगे जब तक हमारे पास 37 फंदे नहीं बच जाते हैं 37 जब तक हम इनको ऐसे ही घटाते जाएंगे बीच से इसे उल्टी सलाईयां सब इसकी उल्टी ही बनेगी उल्टी सलाईय पे हमने कुछ भी निकरना है एक बार फिर दिखाती हूँ अब यह देखे फ्रेंड अब 21 फंदे हमने बना लिए और यहां पे देखे जहां फंदे घट रहे हैं एक साइड इस साइड को एक इस साइड यह हमारे तीन फंदे सेंटर के होंगे ऐसे लोकाएक करा यह सीधा बना लिया इस फंदे को अगर ऐसे पल्ट देंगे आप तो यहां पे फिनिशिंग के साथ है अच्छे से आ जाएगा तो मैं सभी फंदे घटा लेती हूँ 37 फंदे छोड़के फिर दिखाती हूँ आप तो अब यह देखे फ्रेंड 37 फंदे हमारे पास बच गए अब देखिए अब यह जो 37 फंदे है इनको हम सभी को उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे तो पूरी स्लाई में उल्टी उल्टी बना लेती हूँ तो फिर अगली स्लाई पे हम डोरी डालने के लिए यहां हूल बनाएंगे तो पूरी स्लाई बना लेते हैं अब उल्टी स्लाई से हम यहां पर होल बनाएंगे पहला फंदा हमने स्लिप करा जाली बनाए दो का एक पनाया एक फंदा ऐसे बनाए है फिर जाली बनाए दो का एक एक फंदा प्लेंगे है अब सिधी स्लाइपे आगे हम तो चीदी साइड के आगे अब सभी फंदों को हम ऐसे बिनते जाएंगे इस जाली वाला फंद है इसको भी ऐसे सभी फंदों को बनाते जाएंगे इसके बाद इसके उपर हम 6 Edge हरी हम बनाएंगे उल्टी उल्टी एक 2 थीं 4 5 पिर सभी पांच धारियां हो और छे साथ हो गई अब देखिए फ्रेंड यह पूरा कंप्लीट हो गया है तो धागा छोड़ दिया है मैंने थोड़ा सा सीलने के लिए अब इसी से हम इसको सीलेंगे अब यहां सीले के यहां तक सीलेंगे इसको दोनों साइट से एक लूप लेंगे और इसको सीलते जाएंगे यहां पे इसको अच्छे से पक्का करतेंगे अब यहां के बहाद देखिए एके और एके ऐसे एके और एके तो यहां से लेके यहां तक इतना चोड़ के यहां तक मैं सिल लेती हूं फिर मैं गुलाई आपको पताओंगी सिल के यहां तक सिल दिया अब यहां से हम इसको सिंगल करके सिलेंगे इसको खीच देंगे तो यहां पर गुलाई बनके आगई और यहां हम इसको पका करके पाड़ देंगे अब मैं सीधा करके दिखाते हूं आपको इससे बड़ा बनाना है आपको तो 61 फंदे डाल लीजिए अब देखें बहुत यहां दूरी बनाएंगे तो इस तरीके से इसको भुमाते जाएंगे एक सीरा किसी और से पकड़ा लीजिए और दूसरा अपने पकड़ के ऐसे फिर इसको फोल्ड करिए और देखे बहुत सुंदर ऐसे डोरी बन जाती है यही डोरी मैंने इसमें लगाई है यह डवल करके और यह सिंगल बनाई है तो इस तरीके से बनाई है और अपने न्यूवान बेबी के लिए बहुत ही सौप सौप सी हून है उसका बूट बनाके अपने बेबी को बनाई है तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक यू